क्या होगा अगर हमने आपको बताया कि सुपर हीरो वाले कॉमिक बुक के सुपर हीरो वास्तविक जीवन में मौजूद है? जी हाँ, विश्वास हो या न हो, सुपर हीरो सिर्फ़ बुक, टीवी सीरियल और कॉमिक्स में ही नहीं, बल्कि रियल वर्ल्ड में है जो superpower को आप सिर्फ़ सपने में पाने की सोच सकते हैं। ये superpower आपको कम लगेगा कॉमिक बुक के सुपर हीरो के मुकाबले, लेकिन ये रियल वर्ल्ड है और यहाँ वैसी भी शक्ति होना बहुत मायने रखती है। तो जानते हैं इन पाँच बच्चों के बारे में जिन्हें उनकी छोटी उम्र में ही उनको superpower मिल गई थी, जिसमें से से नंबर तीन तो इस प्लेनेट का ही नहीं है। आगे बढ़ने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नंबर पाँच, नंदना यूनिकृष्णन माइंड रीडर। दुनिया भर के मेडिकल एक्सपर्ट्स इस छोटी लड़की से चकित थे जब उन्हें इसके टेलीपैथिक क्षमताओं के बारे में पता चला। दुनिया के सामने ये बात तब आई जब नंदना सिर्फ़ सात साल की थी। वह अपनी माँ के मन के विचार को पढ़ सकती है बिना उनके टच किए। जब नंदना के superpower का टेस्ट हुआ तब उसके माँ को बहुत धीरे से मन में पढ़ने को कोई भी फोन नंबर, रैंडम कोई भी सेंटेंस और क्लास दो के पोएम जो नंदना कभी नहीं पढ़ी थी पढ़ने को कहा गया और वह इस टेस्ट में पास हुई और साबित कर दिया वह अपने माँ के मन के विचारों और इमोशन को पढ़ सकती है। इस superpower को इसके माँ ने माँ बेटी का मज़बूत रिश्ता बताया है। नंबर चार, लियाम हो, सुपर मज़बूत बच्चा। लियाम की असाधारण ताकत पहली देखी गई जब वह सिर्फ़ एक साल का था। केवल पाँच महीने की उम्र में लड़का आयरन क्रॉस करने लगा था और पाँच पाउंड के डम्बेल के साथ खेलता था और उन्हें घर में ऐसे फेंक देता था जैसे कि वह पेपर वेट हो। लियाम की माँ ने उसे गोद लेने के लिए छोड़ दिया जब उसने सोचा कि उसके बच्चे को किसी तरह का जन्म दोष है। वह जल्द ही अपनाया लिया गया और उसके दत्तक माता पिता ने डॉक्टर से जाँच करवाया क्योंकि वे सोच रहे थे कि बच्चा कुछ ज़्यादा ही मज़बूत दिखाई दे रहा है। रिपोर्ट से पता चला है कि लियाम का जन्म एक दुर्लभ मायोस्टैटिन कंडीशन के साथ हुआ है जिसे मांसपेशी हाइपोट्रॉफी के नाम से जाना जाता है। इसका मतलब ये है कि उनके बच्चे में अधिक मांसपेशियों का विकास होगा और कोई शरीर में फैट कम बनेगा। मूल रूप से इसका मतलब है कि लड़का बिना कसरत के भी फिट रह सकता है। बोरिस क्रिपिंटोविच, एलियन बॉय पृथ्वी से नहीं है। बोरिस ने यह भी दावा किया है कि वह अपनी पृथ्वी पे पैदा होने से पहले वह मार्स पर था। उस लड़के का मार्स के बारे में काफ़ी अच्छी नॉलेज है। वह आकाशगंगाओं के बारे में बहुत कुछ समझता है, जो एक केवल तीन साल की उम्र के लड़के के लिए बहुत ज़्यादा है। बोरिस ने दावा किया कि उसने मंगल ग्रह पर अपने पिछले जीवन से वह सब ज्ञान हासिल किया, जो कि एक बड़ा गिफ्ट है। वह अक्सर अपने जीवन के बारे में बातें करता है, पृथ्वी पर पैदा होने से पहले वह विशेष रूप से कैसे मंगल ग्रह पर जीवन थे और कैसे युद्ध ने सब खत्म कर दिया। उसने दावा किया कि युद्ध मंगल ग्रह की सभ्यता को नष्ट कर दिया और ग्रह के सारे जीव मार्स के सतह के अंदर बस गए। यकीन नहीं है कि अगर ये एक महाशक्ति है, लेकिन तथ्य यह है कि वह वह एलियन जो अपने पिछले जीवन याद कर सकता है, क्या पता भविष्य में अन्य क्षमताओं को अनलॉक सके और रियल लाइफ सुपरमैन बन जाए। नंबर दो, Emma tablet, fire starter. Emma tablet अपने मन की शक्ति से किसी भी चीजों में आग लगा सकती है। वह फिलीपींस के पश्चिमी विसायस के एंटीक प्रोविंस में रहने वाली है, जो बस तीन वर्ष की है। जहां भी एम्मा जाती थी वहां आग लग जाती थी। सन जोस के अपने शहर में स्थानीय अधिकारियों के सुरक्षा कारणों की वजह से उसके घर की घेराबंदी करने के लिए आर्डर आया। उस शहर के मेयर सैन जोस जब उसके घर पर गए तो उन्होंने जो देखा उससे वह हैरान रह गए, क्योंकि जब लड़की ने कहा कि उनके आसपास कुछ आग लगने वाला है, अगले ही पल घर में लटकी एक शर्ट जलने लगी। वह आग को सुनोगी बोलकर कंट्रोल कर सकती है, जिसका फिलिपिनो में आग होता है। वह लड़की कोई ड्रैगन नहीं है, बल्कि उसके पास मानसिक क्षमता है जिसे पैरोकिनेसिस कहते हैं। नंबर एक, अन्ना बिलिश तीरंदाज। आपको याद है होगा ये एवेंजर मूवी में एना की असाधारण क्षमता कुछ इसी तरह की है। ये 19 साल के लड़की अपनी तीरंदाजी से सबको आश्चर्यचकित कर दी थी। ये लड़की रूस से है जिसके पास यह तीरंदाजी का असाधारण कला है। इसके कुछ ऐसे स्टंट है जो कि असाधारण है और इसे करने में समय, डेडिकेशन और प्रैक्टिस लगता है। एना रातों रात पॉपुलर हो गई थी जब एक वीडियो में उसने अपने पैरों से तीर चलाकर सबको आश्चर्यचकित कर दिया था। अपने इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए शुक्रिया। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि आप दोबारा इस तरह के मजेदार वीडियो मिस न कर सके।